अगर आप किसी भी competitive exam की तयारी कर रहे हो तो आपके लिए online बहुत सारा material already available है लेकिन ये material दो तरीकी के होते हैं एक वो जो आपको आपके गोल तर लेकर जाता है और दूसरा वो जो आपको वही पर गोल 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 गुमाता रहता है तो depend आप पर करता है कि आपको कौन सा material चूज करना है M.M. Academy app ये एक ऐसा platform है जहाँ पर आपको highest quality content के जो videos है वो देखने को मिलेंगे जहाँ पर मेरे द्वारा बहुत सारे courses आपके लिए लाए जा रहे हैं जैसे कि modern history का course already completely available है उसी के साथ quality का course चल रहा है, ethics का course चल रहा है, current affair का course चल रहा है और आने वाले दिनों में और भी सारे courses जो है जैसे कि geography, economy, environment बहुत सारे courses आपके लिए आने वाले हैं और ये courses highest quality के रहेंगे जो आपको आपकी preparation में काफी ज़दा help करेंगे तो आप mmacademy app को download कीजिए और जो demo lectures है उन्हें एक बार देखिए उसी के साथ साथ आपको preparation में help करने के लिए जो PDF है वो भी available रहेगी जहां से आप revise कर सकते हो क्योंकि revision ये बहुत ज़दा important होती है और mmacademy app ये पहला platform है जहापर students के साथ individually मैं live interact करता हूँ जहांपर उनके जितनी भी doubts होंगे भली वो academic हो या personal हो वो सब मैं solve करता हूँ तो जल से जट download कीजिए mmacademy app और videos को enjoy कीजिए Hello everyone, welcome to mmacademy, mmacademy के स्टैटिक जी की course में मैं स्ट्रांग लखिर आप सभी का स्वागत करता हूँ आज की वीडियो बें डिसक्स करेंगे युनेसको मैं जो world heritage side है इंडिया में बात करूंगा में युनेसको की युनेसको का फुल फॉर्म है आपको पता है United Nations के six organs है तरीके six organs है और United Nations, UNESCO का फुल फॉर्म है United Nations educational scientific cultural organization इस पेशल और इजिशन ऑप उड़ाइट निशन तो बेसिकली यह एजुकेशनल साइंटिफिक और कल्चिरल और निशन है जिसे हम कहते हैं युनेस को इसका एम क्या है इसका एम यह है कि तो प्रमोटिंग वर्लड पी सेक्योर्टी त्रू इंटरनेशनल कोपरेशन एंड़ इसका आइजुकेशन नदा कल्चर और किसी कर्म इसवाएं। तो अगर आपको पता छले हैं य्युनेस को किसा इप यह पर देखेंगा उसको से बारे आनेंगे तो आप मैं आउटामेटेंग जो है एजुकेशन डेवस होगी तो आप बिल्कुर साथ रहें कि आप देख लेजी किक हो AG जितने वी लोग टॉकेट्न हैं काफी अच्छी हो जितना जिकायों होते जाते ह। उतने वह इसन्थ होते और 11 असोसियेट्स मेंबर हैं युनेस्को की हम बात करेंगे तो 4 नेवंबर 1945 को establishment हुआ था हेड़पर्टर है पैरिस में पैरिसी केप्टल है फ्रांस ruling party है एन मार्शे एंड प्रेसिडेंट एज इम्मुनल मैक्रॉट बात करूँ पैरेंट और्गनाइज़ेशन की तो युनेस्को आता है युनेस्को आता है युनेस्को एकनॉबिक और सोचल काउंसिल के अंदर तो यह आपको त्यान रखना है एड़कोर्टर की मैं बात करूँ तो नियॉयॉ यूएसे में हेड़कोर्टर है और नियॉयॉक में हेड़कोर्टर किसका यूनिसेफ का जिसके जो चीफ हैं वो कहें कोन है है हैंड्रियेटा फूर्ड बेसिकली आपको ध्यान रखना है बात करें हैरिटेज होता क्या है देखिए हैरिटेज कुछ इस तरीके का मॉन्यूम होता है जो किसी कल्चर को किसी मोस्ट मतलब जो बहुत इंपॉर्टेंट जो ट्रिशन है और जो मीनिंग्स हैं वहां की एक्टिविटीज हैं वहां के बहुत कैसे रहते थे उनको जो दर्शाता है उसे हम हेरिटेज कहते हैं तो बेसिकली हैरिटेज को प्रिजब करना और जो पुराना कल्चर है उसको हम प्रमूट करते हैं लोगों को बताते हैं जैसे अगर आप रेड़ फूट घूमेंगे कभी रेड़ फूट अगर आप गए है तो वहाँ पे अंदर अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे 20 चीजे रेड़ पोड के अंदर रेड़ फूट में इतनी सारी चीजे हैं जैसे छाता बाजार है दिवाने आम है दिवाने खास है तो जब आप अंदर जाएंगे तो आपको यह सब चीजे देखने को मिलेंगे उसके बाद मैं आपको बता दू तो रेड़ फूट में जो म्यूजियम हैं वहाँ पे आप करने के लिए तयार होते थे जब यूद्ध होता तो किस तरीके से वो जो हैं अपने आपको तयार करते थे आपको स्वार्ड देखने को मिलेगी उनकी किस तरीके की स्वार्ड होती थी तो बैसिकली यह सब चीजें जो है एक हरिटेज है जो हमारी पुरानी सभेता रही है पूरे वर्ल्ड में 1,121 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं जो से 167 स्टेट्स में लोकेटेड है उसी अगर मैं बात करूं तो जिसमें 869 कल्चरल है 230 नेच्राल है और 39 और मिक्स्ट प्रॉपर्टी बात करूंगा कि सबसे ज्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट कहां है वर चाइना में 55 यूनेज को वर्ल हेरिटेज साइट से फिर आपको मिलेगा इस्पेन में 48 यूनेज को साइट से और स्पेनी केपटल हैं चाइना केपटल है बीजिंग जर्मानी केपटल है बर्लेंग एंड कृष्टियन डेमोकरेटिक यूनियर इस दा रूलिंग पार्टी वाइस चांशलर इस एंजला मरकल इस गली आपको ध्यान रखना ए एड बुंडिश्टैक इस दा पार्लियमेंट ऑफ जर्मनी 46 यूनेट को साइड आपको देखने को मिलेंगी फ्रांस में 45 आपको देखने को मिलेंगी भारत में आपको 37 देखने को मिलेंगी नौ बट इस 38 इंडिया में अब जो है 38 है तो दिखिली आपको ध्याद रखना एक यूंकि रिशेण्टनी जैफुर को यूट किया गया है जैफुर जो है उसको वर्ल driverста कि बना दिया गया सबसे मेन है कि वह एक masterpiece हो वह एक रेप्रेजेंट करता हो एक masterpiece को यूमन creative genius हो उसको यूमन ने create किया हो किस तरीके से मतलब आप देखेंगे जसलाइक आप red food तो red food आप देख लीजे आप ताज महत देख लीजे तो यूमन ने इसको create किया है और सबसे शांदार चीजों मेंसे वह एक है तो वह बिल्कुल masterpiece होना चाहिए उसके अलावा उसमें उसकी कुछ human values होना चाहिए उसका cultural area होना चाहिए कुछ और architecture में development होना चाहिए जैसे जो अच्छा काम किया है उसमें development किया है उसमें technology होना चाहिए और उसका town planning बहुत अच्छी होना चाहिए town planning भी देखी जाती है monumental arts देखा जाता है landscape design देखी जाती है तो basically यह जो है कुछ criteria है और उसके साथ साथ वह एक unique होना चाहिए बिल्कुल उसका जो tradition है और वह किसी cultural यह cultural tradition को यह civilization को दर्शाता हो तो basically यह तीन criteria है और criteria के हम बात करें तो एक outstanding example होना चाहिए building का कि बहुत ही अलग building है चीक है उसके साथ उसमें architectural technological जो landscape जो होना चाहिए और उसके साथ साथ और अगर आप देखेंगे तो उसमें कुछ human settlements रहे हों कि जो human रहते थे वहां पर उनका culture ऐसा था वह इस तरीके से रहते थे इस तरीके से वह खाते थे इस तरीके से जो है वह अपना जो है business करते थे चोटा मुटा जो भी काम करते थे तो basically यह जो है इस तरीके से declare करता यूनेस्कों वर्ल्ड रेटेज साइड होती है तो यह अगर हम बात करें तो नैच्वरा जैसे एक नैच्रल ब्यूटी के लिए जाने जाते हैं तब डेक्लेयर करता है उसके साथ साथ वह एक आउटेस्टेंडिंग अग्जांपल होना चाहिए कि वह किसी अर्थ की हिस्ट्री को या किसी चीज़ को दर्शाय जैसे आप देख लीजिए असाम में है काजी साथ रंगंट चाहिए तो बिंस तरीखे से कुछ खासीत होना चाहिए कहीं ना कहीं परशकी स्थ ही जो नैच्रल साइड जो टेक्लियर करी जाते हैं तो किस तरीखे से उसको टेक्लियर किया जाता है तो बेसी कली और और अगर मैं बात करूं टो most important जो है वह और वहां पर जो एक जो आप जिसको भी टेक्लियर कर रहे है नैचरल है वर्ल्ड हरिटेज साइट तो वहां पर कुछ ना कुछ जो है वो यूनिवर्सल वैल्यू भी होना चाहिए अब बात करेंगे हैं इंडिया की भारत में कितनी वर्ल्ड हरिटेज साइट हैं जो भारत में लुकेटद हैं और जो हमारे 28 इचेट उनमें यह लुकेटट है है और उसके साथ-साथ अगर मैं बात करूं आपसे तो हमारी 30 जो है cultural sites है, 7 हमारी natural sites है और 1 जो है वो mixed criteria sites है और भारत जो है वो 6th number पे आता है world heritage sites पे बात करेंगे कि कहां कहां located है तो सबसे पहले अजन्ता केव जो माराष्ट में और अरंगाबाद में इस्चित है 1983 में इसको declare किया गया था कि ये world heritage UNESCO site है और ये 30 rock cut buddhist cave monuments है जो आपको 2nd century BC का आपको देखने को मिलेगा और ये जो situated है वो औरंगाबाद district महाराष्ट में situated है अलोरा caves की बात करेंगे अलोरा caves भी महाराष्ट में है और ये 1983 में इसको UNESCO world heritage site declare किया गया था basically ये 34 monastery and temples जो है वो पूरे 2 km में फैले हुए है और ये जो है और अंगाबाद महाराष्ट में situated है तो basically remember this and the monuments dating from AD 600 to 1000 तो बेसिकली यह जो है ancient life ancient life को दर्शाते हैं भारत की जो ancient civilization थी वो उसको दर्शाते हैं आप अजन्ता के देख लीजे आप ऐलोरा केवस देख लीजेए अजन्ता केवस से लोरा केवस के लिए फिर में पेंटिंग्स भी है आगरा फोर्ट के हम बात करेंगे उत्तरप्रदेश में 1983 में इसको जो है कैपिटल है वो आगरा से दिल्ली शिफ्ट करनी गई तो बैसिकली बिफोर बिडिश के आने से पहले यह जो लास्ट रूलर थे वो थे कौन मराठास तो बैसिकली आपने अगर पानी पत देखी है तो उसमें रहता है कौन एहमद शाह अब्दाली और दूसरी ज़र रहते ह है मराठास जब थर्ड बैटल ऑफ पानी पत होता है और उस समय मराठास कैप्चर कर लेते हैं किसको डेली को महाबली पुरम टेंपल्स जो तामिल नाडू में है उसको 1984 में युनेस्को वाल्ट हरेटेस साइड टिक्लियर कर दिया गया था तो ग्रूप ऑप समय गई और एस जो महाबली पुरम टेंपल्स यह पॉर्टी जो है एंस्ट मॉन्युमेंट्स हैं और हिंदू टेंपल्स है और पूरे वर्ड में तो basically remember this and यह जो monuments है महावाली पुरम temples तो आपको पता है यह पल्लव dynasty ने पनवाया गया था तो basically remember this इसको मवाला पुरम temples भी बोला जाता है और महावाली पुरम temples भी बोला जाता है तो basically यह आपको याद रखना है ताज महल की हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश जो आकरा में है ताज महल बहुत ही फेमास है seven wonders of the world है ताज महल जो है उसको crown of palace भी कहा जाता है यह ivory white marble का जो है बना आया गया है और यह जो marble आया था वो राजिस थान से आया था basically और इसको sorry और ताज महल जो है वो यमना रिवर के bank में इस्तित है means it is situated at the bank of river यमना and it was commissioned in 1632 by the Mughal Emperor शाह जहां तो basically यह आपको ध्यान रखना है और जो शाह जहां है उनने अपनी वाइफ के लिए यह बनवाय था उनकी वाइफ थी मुम्तास और फिर उसके बाद जो है जो शाह जहां को भी यहीं दफना दिया गया था और मैं आपको बता दो तो 42 एकार में यह पूरा complex बना हुआ है इसमें mosque भी है इसमें guest house भी है इसमें formal gardens भी है और पूरे proper town planning है वो आपको देखने को इसमें मिलेगी तो proper town planning हमने देखा था कि हमें तो 3rdr satta क्या गया था और ये hope must型 हजाता है इंडिया में और जिसरत चुभ्द इसको डिजयां किया था उसका नाम था इबन आप рьो पाने इसको योड़ स्यदिटेवरों गिन बनेशाख से इसको कहा था कि आट muich jabu कोई भी इसको ऐसा बनाना कि कोई भी इसको तो उसके बिलुकुल दिल में बस जाए तअच महल और यह बात बिलुकुल सही अगर आप ताज महल गए है तो आप यू पसी मैश भज़िया तो उसकी खुशूर्ट ही बहुट अलग एड है इप ये एक बहुत कुछी बड़ा एक्जामपल है और बेसिकली मैं आपको बता दूँ वाट इस दबेस और ताज महल किसकी तर्ज पर बना है किसकी बेस पर बना है तो बेसिकली अगर मैं बात करूं तो हुमायू टॉम आप देख लीजिए बिलकुल आपको स्ट्रॉक्चर देखने को मिलेगा ऐसे ही आपको चार पिलर देखने को मिलेंगे और यह तीन गुंबज आपको देखने को मिलेंगी बैसिकली यह जो है मुगल अर्किटेक्ट्र का यह तरीका ही था डॉम होनी चाहिए ऑज बहुत एंड बात करेंगे संटेंपल संटेंपल जो कुनार्क ओडिशा में है और फस्ट यह टेंपल होगा इंडिया में कि जो हंड्रेड परसेंड सोलर से चलेगा सूर्य मंदर जो है कुनार्क ओडिशा में 1984 में इसको युनेस्कों वर्लेटिस से टेक्लेर किया गया आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के देखता है कुनार्क और कुनार्क संट टेंपल जो है और इसको कुनार्क सूर्य मंदर भी बोलते हैं यह 30th century पूरी का है और यह जो है ओडिशा में पूरी में आपको देखने को मिलेगा सब्सक्राइब बेसिकली इस सिचुएटेड इन पूरी और अगर मैं बात करूं तो इसको नरसिम्मा देव जो इस्चन गंगा डानेस्टी के थे उन्होंने जो है इसको एट्रिब्यूट किया और उन्होंने इसको बनवाया था और यह जो है हिंदू जो हमारे जो गौड है सूर सन उनको यह डेडिकेटेड है काजी रंगा इन नेशनल पार्क काजी रंगा कि हम बात करें तो असम में काजी रंगा मनास को औरांग तो यह आपको देखने को मिलेंगे कहां पर जो है असम में देखने को मिलेंगे दिहिंग पठकई वायड्लाइश टेंचूरी इसको बना दे गया तो यह भी असम में तो बेसिकली असम की केपिटल है क्या दिसपोर एंड सर्वादन सोनोवाल इस दा चीफ मिनिस्टर एंड गवर्नर चेग्डीश मुखी काजी रंगा नेशनल पार्क के हम बात करेंगे काजी रंगा नेशनल पार्क जो है असम में है में 1985 में इसको जो है वो युनेशको बाट डिटेस है डिसके डिक्लियर किया गया था और यह नेशनल पार्क है जो गोलहट कर्वी और अनलोंग और नागौन डिस्टिक पे सिट्विटेड असम में और यह सेंचुरी जो है वो टू थर्ड ऑफ द वर्ड गरेटेस्ट वन हॉ और राइनो है यहां पर आपको देखने को मिलेंगे तो बिसिकली काजी रंगा इस विमस फॉर वन हॉर राइनो एंड इस सिट्विटेड इन असम एन इन 1985 इट इस डिक्लियर एज युनेशको वर्ल्ड हैरिटेज साइड मनास की मा बात करूं मनास वाल्ड लाइफ और इसमें प्रोजेक्ट टाइगर भी इंपॉर त्टिया गया है यह प्रोजेक्ट टाइगर रिज्रव है इलिफेंट रिजर वह है बॉस्प्र हैं असम मई H हैंड बेसेकली it is located in foot hills foot hills of Himalayan तो basically remember this don't confuse Manas with royal Manas in Manas ko Royal National Park से Confused नहीं करेंगे जो situated है कहाँ पर जो situated है भूटान में सबस्कर निक्रमाइबर्टी वहतन कैपिल इस थिम्पू क्योलाडियो तो है यहां पर देखने को मिलेंगी और इसके साथ यह एक major tourist center है आपको जो राजिस्थान में देखने को मिलेगा and remember it is declared as the century in 1971 so it is a world heritage site churches and conventions of Goa so खुजराहो temples की हम बात करेंगे खुजराहो जो temples है वो मध्यप्रदेश में स्थित है 1986 में और मध्यप्रदेश में आपको सिर्फ तीन ही जो है एक सांची स्थूप है एक खुजराहो का temple है and you will find one more so basically आपको तीन जो है मध्यप्रदेश में आपको युजराहो group of monuments जो है और basically यह जो famous है इसको चंदेल राजाओं ने बनवाए थी मध्यप्रदेश में तो basically यह जो है खुजराहो group of monuments जो है तो basically आपसे यह question UPSC में पूझा जा सकता है खुजराहो टेमपल से हैं और जैन टेमपल से यह आपको ध्यान रगना है और यह च्छटा को डिस्टिक में है और अगर मैं बात करो तो जो राम टेमपल बन रहा है हमारा जो आयोध्या में वह भी नगरा स्टाइल का ही एक्जामपल है तो basically वह नगरा स्टाइल में बनेगा तो आपको यह चीज ध्यान रखना है और अगर मैं बात करो तो खुब जो और भी खुजराहो टेमपल्स हैं वह 1958 नाइन फिफटी एडी से 1050 एडी तक बनाए गए हैं और इनको चंदिल डाइनस्टी ने बनाए था और जो सबसे ज्यादा टेमपल्स बनाए थे वह राजा धंग ने बनवाए थे राजा धंग नोबडी विल टेल यू दिस तो खुजराहो टेंपाओ फजो हैं वह एक साथ बनाए गए थे और यह रिलीजन को शाथ बैसे जो बेसिकली नाइनस्टी से असोसेटेट हैं तो बेसिकली धार कोशन कूझ आता है और 1986 में इसको World Heritage Site Declare कर दिया गया था Monuments at Humpey, Humpey के अगर हम बात करें तो जो Humpey के Monuments है 1986 में आपको बता है Humpey जो है वो करनाटका में है और basically आपको ये बताना है कि कितने के नोट में आपको Humpey जो है वो पिक्चर देखने को मिलेगा हमpey का पिक्चर जो है वो कितने रुपीस के नोट में जो है वो प्रिंट किया गया है तो basically ये कोशन आपको पताना है बिलारी डिस्टिक्ट में करनाटका में है ये और ये जो है Humpey ये जो last capital रही है Hindu kingdom जो विजय नगर जो रहा है और जिसके जो king रहे हैं कि कृष्णदेव राए और आपको वहीं पर मिलेंगे कों तेनाली रामा जो बहुत फेमस थे कि तो basically remember this और मैं आपको बता दूँ कि first gun powder कर यूज भी विजय नगर में ही किया गया था क्योंकि अगर हम पूरे इंडिया की बात करेंगे कि भारत में किस ने किया था तो विजय नगर के जो king थे क्रिष्ण देव राय उन्होंने किया था उस समय तो basically remember this and it is the फैबलरी रिच प्रिंस बिल्ट दर्वीडियन इस्टाइल एंड पैलेसेज विच इस वन दा admiration of travelers between 14 to 16th century तो basically अपनी आर्किटेक्ट्चर के लिए फेमास हैं यह हमपी के जो monuments हैं और यहां के जो prince थे जो यहां की जो जो king थे वह बहुत ही रिच थे और उन्हों ने बहुत अच्छे जो हैं ड्रवीडियन इस्टाइल के temples बना हुए basically ड्रवीडियन इस्टाइल यह होता है कि लंबे-लंब मतलब इस तरीके से चीज़े रहती है इस तरीके से सिर्फ आपको यहां से उपर ही उपर मिलेगा मतलब आपको आजू बाजू में वाल वाल नहीं मिलेंगी तो बैसिकली यह डिफेंस होता है फत्यपूर सीक्री की हम बात करेंगे तो अकबर ने गुजरात विजय के बाद जो है यहां पर बनवाए था और फत्यपूर सीक्री एक टाउन है अग्रडिस्टिक में जो तरपदेश में से च्विटेट है और इसको मुगल एंपायर जो थे 1571 में अकबर ने इसको जो है फॉंड की थी बैसिकली अकबर इस ऑल्सो फांड़ेट इलाहाबाद आखभर ने इलाहबाद को भी फांड किया था जिसको अपना हいたल के प्र crimes कर दिया गया है and remember this और जब अपद धिस्श्य के तो बेसिकली रिमेंबर दिस पट्टाड़कल टेंपल्स के हम बात कर रहे हैं करनाटका में हैं करनाटका के क्याप्टाल है पैंगलोरू और 1987 में इसको युनेट्सको व्ल्ड हेटेसाइड डेक्लियर कर दिया गया है इसको पट्टाड़कल भी बोलते हैं और रक्तापुरा यह पूरा कॉंप्लेक्स है जो सेवंट एट सेंचुरी को जो है मॉनुमेंट्स को जो है दर्शाता है और यह हिंदू और जैन टेंपल्स के लिए फेमस है तो बेसिकली आपको ध्यान रखना है तो यह माला प्रभाह जो रिवर है वहां पे बगल कोट डिस्टिक में यहां हिंदू गॉड जो है शिवा उनको यह डेडिकेटेट तो अलिफेंटा आइसलेंड और घरापुरी जो है यह मॉंबई में सिच्टेट है और यह आपको महराश्ट में मिलेगा तो बेसिकली इसेटेटेट अन इस्ट ओफ मॉंबई एस्ट में यह आपको देखने को मिलेग और माहराश्ट में डिस इस अल्सों ओने लिटिरली इस अल्फेंटा ऐसलेंड बैसेटी ओफ केव्स और यह आपको आइसलेंड उनकों में लिए और यह कहां पे है है वापको महराश्ट में मिलेगा मुंबई नहीं फिली सब्सक्राइब एक सुन्दर्बन शुनेटाइग पेके हम बात करें तो जो सुन्दordum लैशनल पार्क है कि आपको वेस्ट पेंगॉल में देखने को मिलेगा और वहां पर you पहुत हो लूख टो टूब जिसगर इस आपको फॉरस देखने को मिलीघां है फॉर पहर फोल्टー पतार सो बेसिकली 4th मैं 1984 को इसको नैशनल पार्क फिर डिक्लियर कर दिया गया and now it is a world heritage UNESCO site तो बेसिकली यह आपको ध्यान रखना है और सुन्दरबन जो है वो लार्जेस्ट मैन गूरूव है आपको पता ही होगा सुन्दरबन इस लार्जेस्ट मैन गूरूव पॉरेस्ट हट हो जो चोलाष टेंपल में बात करेंगे चलस के जो हैं घंगाई Украї कौनडा चोलापुरं जो टेंपल्स है तो यह आपको घंगाई चोलापूरं जो है यह विलेज है जो जहन कोंडाम में और शिक में तामिलनादों है One रही है चोल डाइस्टी की तो बेसेकली 1025 तक यह जो राजन चोल वन थे तब तक यह जड़ ही कैपिटल रही है 250 यह तो बेसेकली यह इंशेंट मॉन्युमेंट को दरसाता है तो इंशेंट चीज यह रही है तो इसको इसको विल्ड हेरिटेज साइड डिक्लियर कर दिया गय क्योंकि यह चोल आज जो थे उनकी कैपिटल रही है तो ब्रहदेश्चवरा टेंपल तो तंजावर की वुड कार्विंग तंजावर की वुड कार्विंग को अभी जी आई टेंग मिला है जी आई टेंग मिला है तंजावर को वुड कार्विंग को और इसको 1987 में जो है डिक्लियर कर दिया गया था ब्रहदेश्वरा जो टेंपल है उसको राजर रावेश्वरम भी बोला जाता है और पेरू वुद्द्यार कोगल भी बोला जाता है यह हिंदू टेंपल है जो को दर्शा आता है तो बेसिकली इट इस बिल्ट इन ड्रेविडियन स्टाइल और इसको बनाया गया था तामिल केंग जो थे राजा राजा चौल वन इनको बना इनोंने बनाया था वन थावन थाओं ट्री टू टैन हंड्रेट एंटेंटेंटेंटेंटेंटी के बीच में ग्रच दीक्लtx कर देंगया इस जो है यह जो है रही हगे ग्रोण को ब्रदेश्च्छ डिखाता है और यह जोता हैं डिश्य कंग-व लंके सटेंटेंटेंच 02 को जो है करता है और यह रावते हुद्टाष लावन इस स्टाइल को जो फॉलो करता है और बेसिकली यह अपको उन्होंने इसको बनवाया था और यह आपको देखने को अैंट जो है यह ग्रेट लिविंग चोड टेंपल ग्रिट आह एं तो बेसिकली रिएघो देस डेशन नंदा देवी एड वेली एफ वावर्स नेशनल पार्ग तो बहुत ही प्यारा लगता है नंदा देवी नेशनल पार्क जो है और व्यूस्पीर इसको 1982 में स्टेब्लिश किया गया था तो इसा नेशनल पार्क और यह नंदा देवी कि अगर हाइट के हम बात करें तो 7816 मीटर है जो उत्रा खड में इस्थिर है और जो नेशनल पार्क है उसको वल्ड हरिटेस है डेकलियर कर दिया गया था 1988 में और यह नंदा देवी एंड वैली अफ्लावर नेशनल पार्गें 2005 साची स्तूप साची स्तूप के हम बात करेंगे जो मत्य प्रदेश में हैं और मत्य प्रदेश के राइसेंड डिस्टिक में आपको मिले गई और मैं आपको बता दूँ कि मत्य प्रदेश में तीन जो हैं योनेशको बल्ड हरिटेस साइड है एक है साची स्तूप सेकेंड भीम बेटका एंड थर्ड इस खुजराहो तो बेसिकली खुजराहो है छेतरपोर डिस्टिक में और साची स्तूप और भीम बेटका है राइसे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्डेंट मॉन्यूमेंट है इसको जो है एंपरर अशोक ने बरवाया था जो मौरेट डानेस्टी के थे थर्ड सेंचुरी बीसी में तो बेसिकली इस लोकेटेट इन डिस्ट्रिक राइसेन और मध्य प्रदेश तो रिमेंबर दिस और इसको है प्रांस की फ्रांस की अगर मैं बात करूं तो यूक्ष को जो है है डिलियर करता है और इसको चीफ है और ऑ्री अजोले और ड्री अजोले इस दा चीफ ऑफ युनेस्को तो बैसिकली आपको ध्यान रखना है हुमायू से टॉम की हम बात करेंगे जो की बेस था ताज महल का यह बार यह कोश्चन जो है यूपी असी में पूछा भी जा चुका है कि ताज महल का बेस क्या था तो बेसिकली जो बेस बनाने का वो था युमायू की टॉम्ब और युमायू टॉम है वह दिली में है 1993 में इसको युनेस्को वर्ल हरीटिस आइड जो है अ नहिते जो है डेक्लियर कर दिया गया था हुमायू टॉम्ज को है वह सेकंड्म घ्र्म अम्परर ठें बाबर बाबर के बैटे थे हुमाय आयू की जो फर्स्ट वाइब थी उन्होंने इसको जो है बेगा बेगम उन्होंने इसको बनवाया था एंड इस डिजाइड वाइड मिरक्त मिर्जा ग्यास एंड हिस संसेयद मुहम्मद 1570 में यह जो टॉंब है इसको बनाया गया था एंड इस ऑलसो फर्स्ट गार्डन टॉंब ऑफ इंडियन सब कॉंटिनेंट क्टूब मिनार की बात करेंगे क्टूब मिनार को बनाये था कुत्व अगज़ी नएबग ने गौरी जब आता है तो मुहमध्य गौरी जो है वो यहां से इंवेट कर यहां पर छोड़ के चल जाता है तो कुदब उती नवाग्य जो जो सूफी संथ होते हैं उनका नाम कुदब काकी रहता है शायद उनका नाम जो है और उनके नाम पर ही इसका नाम रखा गया था तो बेसिकली यह आपको ध्यान रखना है और कुटब मिनार जो है वो विक्टरी टावर के नाम से भी जाना जाता है और उनेक्स को वर्ल हरिटिस साइड में इसको डेकलियर कर दिया गया था यह महरू महरूली जो एरिया है नुडेली का वहां पर ही सेच्वेटेड है तो बेसिकली हाइट है वह 72.5 मीटर है और अगर हम बात करें तो टॉलेस्ट माइनरेट है जो बिक का बना हुआ है तो बेसिकली यह आपको ध्यान रखना है और मैं आपको बता दू तो इसमें जो फिफ्ट इसको करवाई था वह करवाई था किसने इसको करवाया था कैसे और जो फिफ्ट फ्लोर है वह बनवाए था फ्रोश्रा तो रहेंबर देस oh, कुतुप सो बेसिकली आपको ध्यान रखना है और मैं आपको बता दू कि कुद्वुद्दीन एवक ने इसका फांडेशन रखा था फिर इसको जो है इसका काम तुद्मिश ने पूरा करवाए था और फिर उसके बाद जो है फिफ्ट फ्लोर बनवाए था फिरोश्या तुगलक में तो बेसिकली हम यह सब डिसकस करेंगे तारजी लिंग हमालिया रेल्वे की हम बात करें तो इसको डियेचर टॉय ट्रें के नाम से जाना जाता है तो जो गेज है रेलवे का वो टू फिट का है और यह जलपाई गुडी से लेके तारजी लिंग तक चलती है विज इन वैस्ट इसको जो है 1879 से लेके 1881 पर बिल्ट किया गया था और यह 88 किलोमेटर की जो है लॉंग ट्रें रूट है और इसको 2nd December 1999 में जो है UNESCO World Heritage Site Declare कर दिया गया था और अगर मैं आप से बात करूँ दारजी लिंग की तो दारजी लिंग वही सिटी है जहां पर सबसे यादा टी प तर हो जाएगा असम और हमारा जो टी बोर्ड है वो कहां पर है तो टी बोर्ड का जो हेड़कोर्टर है वो है कैलकाटा में तो यह आपको ध्यान रखना है यह तीन चीज़ है और इसके अलावा जो है माउंटेन रेलवे यह बहुत ही खुब्सूरत रेलवे है जो आपको इसका गेज है जो तामिल नाडू में है और इसको बिटिश ने बनवाया था 1908 में और यह जो है साउधन रेलवे इसको ऑपरेट करता है अब एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है नया रेलवे जोन भी बन गया है जिसे हम 17 रेलवे जोन कहते हैं साउथ कोस्ट रेलवे जिसका हैड क्वार्टर है विजयक मतलब विशाखा पटना तो बेसिकली यह आपको ध्यान रखना है 2005 में इसको युनेस्को हेरिटिस साइड डेक्लियर कर दिया गया था बात करके कालका शिम्ला रेलवे की और अगर आप इसमें नहीं बैठे हैं और कभी नहीं गए अगर आप कभी भी जाएंगे तो जरूर इस पे आप बैठें आपको कालका से शिम्ला जाना पड़ेगा बेसिकली यह हर्याना में एक जगह है तो वहां से यह शुरू होती है और वहां से आपको फिर शिम्ला जाना पड़ेगा आपको कम से कम इसमें हंड्रेट से प्लस आपको टनल देखने को मिलेगी मेरा परसनल एक्स्पिरेंस में खुद गया हूँ और यह बहुत अच्छी ट्रेन है आप जरूर जाए इसमें बस booking का ध्यान रखे कि booking पहले करव नहीं तो बहुत प्रॉब्लम होगी तो बेसे कली काल का शिम्ला जो रेल्वे है वो टू फिट और शिक्स का नेरो गेज है यह जो है वह नौर्थ इंडिया में सिच्वेटेट है जो माउंटेंस रूट से काल का शिम्ला जाती है और बहुत अच्छा व्यू आपको देखन जाना प्रता है तो बहुत ही अच्छी जगह है और जो इसको युनेस्कों वर्ल्ट हरिटेस साइड डेक्लियर किया था वह सेकेंड ऑफ जॉलाई एट ऑफ जॉलाई 2008 में इसको डेक्लियर किया गया था काल का शिम्ला रेल्वे और हो सके तो आप विंटर में जाएं और अ उनेस्कों डेक्लियर कर दिया गया था माहबोधी टेंपल और महाबोधी महवीरा टेंपल इसको बुला जाता है यह उन्हें इसको वर्ल्ट हरिटेज साइड है और आप जानते ही है कि जो बहुत गया है वह बहुत ही आड की परेंस प्लेस है क्योंकि यहीं पर जो है एक है लुम्बिनी एंड अनदर इस बॉद्ध गया तो यह आपको ध्यान रखना है जो पठना में 96 किलोमीटर है पठना से बॉद्ध गया और महाबोधी टेंपल जो है बॉद्ध गया में लोकेटेट है और यह 2002 में इसको वर्ड हरिटेस साइड डेक्लियर कर दिया गया था और यहीं पर जो है जो गौतम बुद्ध थे उनको एनलाइट्मेंट हुआ था रॉक शेल्टर ऑफ भीम बेटिका तो भीम बेटिका की जो केव्स हैं जो मध्यपरदेश में राइसेंड डिस्ट्रिक में है इनको 2003 में युनेस्को वर्ड हरिटेस साइड डेक्लियर कर दिय और यहां पर यूमन लाइफ के जो ट्रेक्स मिले हुए हैं और एविडेन्स मिले हैं इस चोनेज के कि यहां पर शुरू यह स्टोनेज पर पहले यहां पर काम होता था लोग यहां रहते थे तो बेसिकली यह जो है राइसेंड डिस्ट्रिक में मध्यपरदेश में और यह उसको 2003 देखले और दिया गया था चुमपानेगेर पावगार पार्क जो पार्क फण दोझ गया जो बिंद के साइड और यह तंच 7 हीटा फटमेश और यह हिस्ट्रिक शिटी ८र्ही जिसको वनराज चावडा ने फाउंड किया था दा फेमस केंग ओफ चावडा डाइनेस्टी इन एट्थ सेंचुरी आपको ध्यान रखना है और उनके दोस्त हुआ करते थे जनरल चंपा तो उन्हीं के नाम पर उन्होंने इसको नाम रख दिया इनका जो है चंपा ने और जिनको चंपर आज सब्सक्तितर जो मुंबई में है महराष्ट में इसको 2004 में वर्ल हरीटेस से । है डिक्लियर कर दिया गया था चैतरप्यदी सिवाजी टर्मिनस की हम बात करेंगे तो यह जो है चरत्तमती सवाजी महाराज के नाम पर 44 इसको रखा गया है विक्टोरिया तर्मिनास के नाम से भी जाना जाता है एक को धीहान रखना है आपको इसको मुंभई सेंटरल सेTIN कंफ्यूज मत करना मुंभई सेंटरल का नाम चेंज करके अब शेहां कर दिए घया है नाना संकर शेट और सदिखली मैं आपको बता दू obrig खोर है रहे हमित्स का इसेस्ति जो इड्द कोटर है वह है सेंट्रल रिल्वें का और अगर मैं बात करूं वैस्टन रईल्वे का तो तो मुंबई में है लेकिन वह चर्श गेट में तो बेसिकली यह दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखना है रेट फोर्ट के हम बात करेंगे लाल किला जो पूरा कॉंपलेक्स है रेट फोर्ट के अंदर करीब 20-20 चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी और वहां पर आपको जो है चाता बजार मिलेगा और दीवाने आम दी दिल्ली में इस चिट थे और इसको जो है मुगल एंपरर अपने रेसिडेंस के लिए यूज करते थे और इसको शाह जहां ने बनवाया था 1638 में जब उन्होंने डिशाइड कर ले थे कि मैं अपनी केपिटल शिफ्ट कर रहा हूं कहां से आगरा से दिल्ली तो बेसिकली य जो 1639 से 1648 के बीच में बनाया गया है जंतर मंतर ऑफ जैपूर जंतर मंतर जैपूर का जो है हम उसकी बात करें जो राजस्थान में है और 2010 में इसको युनेशको वाल्ट हरेटेस साइड डेक्लेयर किया गया है जंतर मंतर जो है वो बहुत सारी चीज़ों को यहां पर 19 आर और इस मॉन्यूमेंट को यह जो आप देख रहे हैं इस मॉन्यूमेंट को 1734 पर जो है कम्प्लीट किया गया था और उसके अलावा मैं आपको बता दूँ तो यह वर्ल्ट का लार्जस्ट स्टोन संडेल है और युनेशको वर्ट हरेटेस साइड है जो 2010 में इसको टेक्लेय किया गया है और बेसिकली इस लोकेटेट नियर दा हवा मैं इस तरीके का अगर हम इंडिया का मैप देखेंगे तो साउथ में कुछ इस तरीके का आपको मैप देखने को मिलेगा तो तो आपको यहाँ पे इस्टान घाट मिलेंगे यहाँ पे आपको वेस्टान घाट मिलेंगे इसी को आप तो सहाधरी बोलते हैं सहाधरी माउंटेंस बोलेंगे जो वेस्टान घाट है उसको हम सहाधरी बोलते हैं और बैनेवोलेंट माउंटेंस भी इनको बोला जाता है औ और हम बात करें किलोमेटर की तो 1600 किलोमेटर में ये पूरे फैले हुए हैं और वेस्टन कोट जो है इंडियन पेनिंसुला का तो वहां पर यह हैं और आपको यह देखने को मिलेंगे तामिल नाडू में केरला में करनाटका गुआ महराश्ट गुजरात तो यह आपको यहां पर देखने को मिलेंगे और युनेस्को वर्ड हरिटेस साइड है जो 2012 में इसको टिकलियर किया गया था हिल्स फोर्ट ऑफ राजिस्थान तो बैसे के लिए अगर हम हिल्स फोर्ट ऑफ राजिस्थान की बात करें तो बहुत सारे राजिस्थान में ऐसे जो six majestic forts हैं हम उनकी कि बात करेंगे जैसे चित्तौरगड कुंबलगड सवाई माधुपूर जहलावाड जैपूर रहे जैसलमेर तो हम इन सब की बात करेंगे इसे के लिए बात करेंगे चित्तोरगड के फोर्ट की चित्तोरगड का जो फोर्ट है वह largest for एंडिया में और यह यह Unesco White Heritage साइड है और यह जो मेवार की Capital थी वहां पर यह located है प्रेजेंट चित्तोर बहुत है जो इसकी हाइड है वो 180 मीटर है और 691.9 एकर में ये फैला हुआ है बिग बिग देन बिगर देन बिग पैलेस बिसेकली बहुत ही जादा बड़ा है ये कुंबलगर फोर्ड के हम बात करें तो कुंबलगर जो है कुंबल फोर्ड के नाम से भी जाना जाता है ये मिवाड में आपको देखने को मिलेगा अरावरी हिल्स में और राजसमान्द डिस्टिक है वहाँ पर उदाइपूर के पास राजिस्थान में तो वहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा और ये एक वर्ल्ड हेरिटेज साइड है राना कुंबा और इसको राना जो कुंबा थे उन्होंने इसको बनवाया था तो बेसिकली 2013 में इसको डिकलियर कर दिया गया क्या युनेसको वर्ल्ड हेरिटेज साइड सवाई माधवपूर जो है ये सिटी है और जो माधवपूर डिस्टिक में राजिस्थान में और इसका जो ये भरतपूर डिवीजन में आता है तो बेसिकली इसको सवाई माधवपूर जो है रन्थमबोर नैशनल पार्क आपको यहीं पर देखने को मिलेगा सो बेसिकली आपको रन्थमबोर जो fort है और जो सवाई मादोपुर है उसको जो है world heritage से declare कर दिया गया था 2013 में तो बेसिकली ये जो है 2013 में इसको declare किया गया है जहलावाड fort और गैगरान fort जहलावाड एक जगह है आपको राजस्थान में देखने को मिलेगी और गैगरान fort जो है जहलावाड डिस्टिक में आपको देखने को मिलेगा और ये एक example है hill और water fort का तो बेसिकली six hill को जब declare किया गया six जो fort है उसको declare किया गया तो उसमें से एक जो था वजहलावाड fort भी था और इसको युनेस्को वर्ड हरिटेस साइड डेकलेर कर दिया गया था यह आमेर राजस्थान में लोकेटेड है और यह जो है आपको इसको जो बिल्ट किया था वह मीनास जो थे उन्होंने इसको बिल्ट किया था जब 37 सेचन हुआ युनेसको वर्ड हरिटेस कमिटी का तो उसमें 2013 में आमेर के फोट को जो है अधर फोट के साथ जो पांच प्सूरस सिटी है और यह जैसलमेर जो है राजस्थान में सिच्वेटेड है और इसको जो है 2013 में जब यह मीटिंग हुई थी तब इसको भी टेक्लियर कर दिया गया था युनेसको वर्ड हेरिटेज साइट तो बेसिकली रमेंबर देस Churches and Convents of Goa Churches and Convents of Goa 1986 में इसको टेक्लियर कर दिया गया था तो Churches and Convents of Old Goa इस नेम गिवन बाइव युनेसको बेसिकली इसको इसको 1986 में जो है पूर्टगीज के लिए ट्रेट क्या तो 1986 में इसको टेक्लियर कर देगा जो वर्ड हेरिटेज सिटी है उसमें रानी की वाउ के हम बात करेंगे रानी की वाउ बहुत फेमस है आपको यह बताना कि रानी की वाउ जो है कितने आपको रुपे के नोट में देखने को मिलेगी तो बेसिकली इन विच नोट इन विच नोट यू विल फाइंड रानी की वाउ तो दा क्वीन स्टेप वेल की हम बात करेंगे जो यह पाटन गुजरात में है पाटन आपको कुछ याद आ रहा होगा अगर आपने पढ़ा है तो पाटन में ही बर्थ हुए था किसको पाटन पाटन में तो बेसिकली 1542 में बर्थ हुआ था अकपर का पाटन में तो रानी की वाउग जो है एक टाउन है सेच्वेटेड है कहां पाटन गुजरात में और यह जो है सरस्वती निवर के किनारे है और तो बेसिकली यह जो है स्वलंगी डाइनस्टी के जो थे उन्होंने स्वलंगी इसको बनवाया था तो बैसिकली इसको 2014 में वर्ल हरिटेस साइड में इसको जो है जहे मिल गई थी Great Himalayan National Park और Conservation Area 2014 में इसको UNESCO World Heritage Site Declare कर दिया गया था Great Himalayan National Park जो है वो कहां पर आपको देखने को मिलेगा तो आपको हमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा और यह कुलू रीजन हमाचल प्रदेश का वहाँ पर यह situated है इसको 1984 में established किया गया था यह पाक को और Great Himalayan National Park was added in UNESCO list of World Heritage Sites in 2014 So basically remember this And basically इसका जो criteria था किस criteria पर इसको जो है World Heritage Site Declare किया गया था तो outstanding significance for biodiversity conservation So basically outstanding significance जो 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 इसको UNESCO में रखा गया है World Heritage Site इसको declare किया गया है Archaeological Site of Nalanda Mahavira 2016 So basically Nalanda University के हम बात करेंगे जो बिहार में है और Nalanda यहां पर जगे ही है और Nalanda Mahavira जो side है वो बिहार में है और यह जो है एक Archaeological Site भी है और इसको जो है कुमार गुप्त वन जो थे उन्होंने इसको बनवाया था आपको पता है एक University जो आपने सुनी होगी जो है तक्षिला जो अभी पेशावर पंजाब है इसको बनवाया था तक्षन ने तो बैसिकली यह परमेंबर, और आप बात करेंगे इसको आर्टेक्ट्ट्र वर्क ऑन ली कॉर्बोई जो 2016 में इसको वाड़ेटेज साइड डेक्लियर किया गया था तो बैसिकली इस एन आउट आउटसेंडिंग कॉंट्रिबूशन टू दा मॉडर्न मुवमेंट इन वर्ल्ड हरिटेज साइड तो बैसिकली जो वर्ल्ड हरिटेज साइड में जिन्हों ने बहुत अच्छा काम क रखा गया है और यह जो आर्ट आर्किटेक्ट्चर है यहां पर आपको देखने के मिलेंगे चंडिगर में इनमें 17 बिल्डिंग है और 17 प्रोजेक्ट इतने अच्छे हैं जो अलग-अलग कंट्री से बनाया गया है तो बैसिकली फ्रेंसों स्विस्ट आर्किटेक्ट्ट जो है उन्होंने इसको बनाया है और यह जो साइट है वो डिमॉंस्ट्रेट करती है कि कितने मौडर्न मुवमेंट जो है आर्किटेक्ट्चर में हुए हैं और जो सुसाइटी के लिए भी जरूरी थे और जहां पर स्टाइल ऑफ आर्किटेक्ट्ट भी देखने को मिला है यह शर्किंग था लंगर ऐसकांट्रेट केलाइग के बात करेंग खांग चेञ्जूंग गा नैशिक हल स्कम् में था और कंच जनग बायोस्विएर बहाँhand ऐसओंन में बेस्तर क्या गया था और यह मैं आपको बता दो कि यह mixed heritage side है भारत की और इसको युनेसको ने जो है युनेसको ने इसको वाल्ड हरिटेस साइड डेक्लियर किया गया तो बैसिकली इस इसको युनेसको वाल्ड हरिटेस साइड इस वाट बैस्फियर रिजर्व बैसिकली बैस्फियर रिजर्व जहां पर बाइव डाइबर सेटी को जो है कंजर किया जाता है कि है इस्टोरिक सीटी ओफ एमदाबाद के हम बात करेंगे 2017 में आपको याद होगा 2017 में एहमदाबाद को जो है वह एहमदाबाद को वर्ड एडिटेस साइड डिक्लियर किया गया था और एहमदाबाद सीटी वास्वांड़ेट बाइहमद शाह और फिर वो कभी काफी साम अपनत की केपिटल भी रही है और पॉलिटिकल और कमरिशल सेंटर भी रहे है गुजरात के तो बैसे कली आपको ध्यान रखना है और प्रिजेंट में अगर हम बात करें तो मेट्रोपलिटन सिटी है एहमदाबाद बहुत ही सेंबॉलिक प्लेस है और इसको वर्ड जो आर्ट डेको एंसेंब्लेस है एंसेंब्लेस है मूंबई का उसको यहाँ बहुत आपको कलेक्षन देखने को मिले का बहुत सारी चीजहों का बेसेकली यह जो बिल्डिक है इसको जो जो है व्ल्ड हरिटेज़ साइड डेलेयर किया गया है इस बिल्डेक को और 2018 वे इसक इसको पिंक सिटी भी बोला जाता है और जैपॉर फेमास है हवा महल के लिए और इसको जो है 1727 में राजपूत रूलर जो थे जैसिंग 2 उन्होंने इसको फाउंड किया था जो आमेर के रूलर थे और 6 जॉलाइ सब्सक्राइब 2019 को इसको युनेसको वर्ल्ड हरिटेस साइट डेक्लियर कर दिया गया इसको पिंक सिटी ऑफ इंडिया भी बोला जाता है और उसके साथ साथ अकर मैं बात करूं यहां पर आपको आम एर फोर्ड मिलेगा जंतर मंतर मिलेगा तो जैपॉर में आपको बहुत सी बहुत से लगल्ञे से लेग को मिलेगी यही नयुकर केकल और ऑफ राजस्थान सो बैसकिन लीए पूरे युनेसकों बने सचाइट हम ने पूरे जो है उन्यासं को बाल घने साइट ही भारत में एं उन्यासं को कैसे डिक्लेयर करता है बल्सक्राइच्ब और उसके क्या क्र है तो basically to promote the to design to promote the education basically for this UNESCO declare world heritage site to maintain peace in the world so meet करता हूँ कि यहां पर आपको बहुत को जानने को मिला होगा so God bless you God bless you goodbye see in the next videos of MM Academy